आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे बड़े उद्ध्योग पती मुकेस अम्बानी जी का जो अपने जीवन में एक सक्सेसफुल बिजनेसमेन बन पाएं। क्या आप जानते हैं जो नाम उन्होंने अपने जीवन में कमाये हैं वह उनको वैसे ही मिल गया होगा। नहीं मेरे भाई उसके लिए वह बहुत ज्यादा परिश्रम किये होंगे। उन्होंने अपने एक इंटर्वीव में सक्सेसफुल बिजनेसमेन होने का सेवन बेहतरिन आदतों के बारे में बताये हैं। नमबर वन लच्छ कभी छोटा नौ रखें। मुकेस अंबानी जी ने बताये हैं कि हम अपना कभी भी छोटा लच्छ नहीं रखें। उन्हें हमेशा अपने आप पर विश्वास था कि लाइफ में वह कुछ बहुत बड़ा हासिल करेंगे। और वे पूरे जुनून के साथ मेनहत कियें और नतीजा आज हमारे सामने हैं। वह कहते हैं कि उन्हों के पास एक बेस्ट टीम है और वह अपने टीम पर विश्वास रखते हैं। और उनका कहना है कि रिलाएंस इंडस्ट्रीज की सफलता का सबसे बड़ा राज टीम ओवर कह है। नमबर थ्री हमेशा सकरात्मक रहें। अंबानी जी कहते हैं कि उन्हें हर परिस्थिती में सकरात्मक रहना पसंद है। और वे कहते हैं यह गूड जो है हमारे पिता के वजह से आए है। नमबर 4 ौसफलता से नौ डरें। मुकेस अंबानी जी कहते हैं कि हम असफलता से डरते नहीं बलकि उससे सीखना पसंद करते हैं। शुरुआत में उनको असफलता का सामना करना पड़ा था। लेकिन वह असफलता से सीखते रहें और जिन्दगी में आगे बढ़ते रहें। उन्होंने बताया है लाइफ में आगे बढ़ना है तो रिस्क लेना जरूरी है क्योंकि जीयो एक नया एक्सप्रियेंस था। इससे पहले टेकनलाजी के छेत्र में कोई भी कमपनी ऐसा कुछ नहीं किया था। अगर आप मेनहत नहीं करोगे तो क्या पाओगे। अमबानी का मानना है कि मेनहत का कोई दूसरा भी कल्प नहीं होता है। इसलिए आप जब तक अपने लच्छ को पूरा ना कर लो तब तक आपको दिन रात मेनहत करनी चाहिए। नमबर सेवेन दान करना जरूरी है। मुकेस अमबानी दान करने में विस्वास रखते हैं। क्योंकि उनका मानना है कि अगर किसी के पास जरूरत से ज्यादा है तो वह दूसरों के लिए है। इसलिए वह कई ट्रस्ट शुरू कियें और जरूरत मंदों की मदद करते हैं।